बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वेलकम करता हूं आपको। आज हम अपने installation and configuration Windows server 2012 के लेक्चर नंबर 8 का आगाज़ कर रहे हैं। और आज का लेक्चर क्या होगा, आज का लेक्चर मेनली फोकस करेगा हमारे स्टोरेज पे, क्योंकि इससे अगला जो लेक्चर होगा वो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ फाइल सर्वर का। तो मैं चाह रहा हूँ कि फाइल सर्वर बनाने से पहले, उसको कॉन्फ़िगर करने से पहले आप थोड़ा स्टोरेज के बारे में पढ़ लें, क्योंकि ताकि आपको आइडिया हो जाए कि स्टोरेज क्या होती है। और अगर आपके पास डिफरेंट स्टोरेज टेक्नोलॉजीज़ हैं, या आपके पास अगर आपके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, आप अपने विंडोज़ सर्वर के एनवायरनमेंट में रह के अपना एक अच्छा स्टोरेज बनाना चाहते हैं, अगर आपकी कुछ डिस्क फेल भी होती हैं तो आपका जो फाइल सर्वर में डाटा है या सर्वर पे जो डाटा है वो इम्पेक्ट ना हो, तो उसके लिए हम क्या पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको ओवरव्यू दूंगा स्टोरेज का कि स्टोरेज होता क्या है। ठीक है, आप स्टोरेज किस किस तरह के होते हैं। फिर हम चलेंगे अपनी लैब में, ठीक है, उसके अंदर हम जो डिस्क एंड वॉल्यूम्स हैं उनको मैनेज करेंगे। मैं उसके अंदर डिफरेंट डिस्क्स आपको ऐड करके दिखाऊंगा एक सर्वर के ऊपर। और फिर हम रेड को अंडरस्टैंड करते हैं कि रेड क्या होता है, रेड लेवल्स क्या होते हैं। और फिर हम अपनी लैब के अंदर एक अपना रेड भी बनाएंगे अपने विंडो सर्वर के ऊपर, ठीक है, ताकि हम उसको अपने यूज़ में ला सकें। ओके, तो सबसे पहले हम स्टोरेज के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, कि स्टोरेज क्या होते हैं। अच्छा, जब भी आपको आपके पास कोई फाइल सर्वर होता है, एक्सचेंज सर्वर होता है, या कोई ऐसा सर्वर होता है जिसके ऊपर एक कंपनी का डाटा पड़ा होता है, तो हमेशा आपको उसकी एक कॉपी चाहिए होती है, या आपके पास आप इस काबिल हों कि अगर फॉर एग्जांपल आपकी एक हार्ड डिस्क फेल हो गई है, दो हार्ड डिस्क फेल हो गई हैं, ठीक है, या आपका एक जो पूरा सर्वर है वो फेल हो गया है, तो एटलीस्ट आपके पास डाटा मौजूद रहे, आप किसी तरह किसी न किसी तरह उस डाटा को रिकवर कर सकें। ठीक है, अब उस स्टोरेज जो टेक्नोलॉजीज होती हैं उनको जो मार्केट में हम देखते हैं तो वो तीन चार तरीके हैं, जो तीन चार कंपनीज है, तीन चार तरीके हैं इसकी वजह से हम उनको कवर करते हैं। ठीक है, सबसे पहला होता है आपका डायरेक्ट अटैच स्टोरेज। ये एक ऐसा स्टोरेज होता है कि फॉर एग्जांपल ये आपका विंडो सर्वर का एनवायरनमेंट है, ये आप, आपका सर्वर है और इसके साथ डायरेक्ट एक बॉक्स लगा हुआ है, ठीक है, और इसके अंदर आपने डिफरेंट हार्ड डिस्क लगाई हुई है, जिसको आप कहते हैं डायरेक्ट अटैच स्टोरेज कहते हैं आप इसको। या आपका ये जो सर्वर है इसके ऊपर आपने डिफरेंट स्टोरेजेस लगाई हुई हैं, तो आप इसको भी डायरेक्ट अटैच स्टोरेज कह सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जे बोर्ड होता है। जे बोर्ड भी इसी तरह की एग्जांपल है कि एक बॉक्स होता है, उसके अंदर डिफरेंट हार्ड डिस्क लगी होती हैं, जो आपके जो सर्वर होता है उसके साथ अटैच होता है और आप उसको देख सकते हैं, कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं। ठीक है, एक होता है आपका नेटवर्क अटैच स्टोरेज, जिसको हम नैस भी कहते हैं। ठीक है, नैस क्या होता है, ये भी एक तरह का स्टोरेज है और एक सैन होता है। ठीक है, ये दोनों स्टोरेज टेक्नोलॉजीज हैं। स्टोरेज की जब हम बात करते हैं, स्टोरेज जब हम ख़रीदते हैं तो हम पूछते हैं कि क्या वो सैन है या क्या वो नैस है। इसकी मैं आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग बताता हूँ। जो सैन होता है, ठीक है, सैन आपका ब्लॉक लेवल स्टोरेज है। ठीक है, ब्लॉक लेवल से मुराद ये है कि ये आपकी एक हार्ड डिस्क है, ठीक है, ये आपको जो स्टोरेज देगा वो कहेगा जी इस हार्ड डिस्क से यहाँ से लेके यहाँ तक डाटा आपका अवेलेबल कर दो। ठीक है, ये कोई फाइल लेवल स्टोरेज नहीं है, ये कुछ नहीं करता, ये आईस्कजी पे चलता है, आईस्कजी स्कजी प्रोटोकॉल या एफसी के ऊपर ही चलता है। तो सैन के प्रोटोकॉल्स डिफरेंट होते हैं। सैन एक ब्लॉक लेवल स्टोरेज है और जो नैस है आपका, नैस आपका फाइल लेवल स्टोरेज है। फाइल लेवल स्टोरेज से मुराद क्या है कि ये आपका एक स्टोरेज है, डिफरेंट हार्ड डिस्क लगी हुई है, एक आपने वॉल्यूम बनाया हुआ है, ठीक है। तो अब आप एक एक स्टोरेज को के ऊपर एक एक फोल्डर बना के, एक एक चीज़ बना के उसको शेयर कर सकते हैं, परमिशंस दे सकते हैं, उसको अवेलेबल कर सकते हैं डाटा को, तो उस चीज़ को हम नैस बोलेंगे, ठीक है। लेकिन सैन की जब हम बात करते हैं तो सैन एक ब्लॉक लेवल स्टोरेज है, इसमें जो शेयर होता है आईस्कजी के जरिए, फाइबर चैनल के जरिए, वो आपका ब्लॉक शेयर होता है, ठीक है। स्टोरेज के बारे में कि स्टोरेज की जो होती हैं, जो, जो ये सैन, नैस, आईस्कजी, स्कजी प्रोटोकॉल, एफसी, इसके बारे में हम आगे जाके पढ़ेंगे, जिसमें हमारा एक लेक्चर होगा जिसमें मैं आपको सिर्फ स्टोरेज की टेक्नोलॉजीज और उनकी अंडरस्टैंडिंग बताऊंगा, ठीक है। आज पे क्योंकि अभी हमारे पास कोई ऐसा स्टोरेज मौजूद नहीं है, ना तो नैस है, ना सैन है, ना स्कजी प्रोटोकॉल है, ना फाइबर चैनल है, ठीक है। तो अभी जो हम फोकस करेंगे वो मेन उस पर रेड पे फोकस करेंगे। रेड पे क्यों फोकस करेंगे? आप चाहे कोई भी स्टोरेज ले लें, मैं चाहे जे बोर्ड की बात कर रहा हूँ, डायरेक्ट अटैच स्टोरेज की बात कर रहा हूँ, नैस की बात कर रहा हूँ या सैन की बात कर रहा हूँ, इसकी जिसकी भी आप बात कर लें, इसके ऊपर एक रेड कॉन्फ़िगर होता है, ठीक है। रेड होता क्या है, रेड क्यों कॉन्फ़िगर करते हैं, ठीक है, वो मैं अभी हम नेक्स्ट स्लाइड्स में उसको अंडरस्टैंड करते हैं, ठीक है। इस तरह में जब आप, आप इसकी डेफिनेशन पढ़ सकते हैं कि आपके पास एक फिजिकल स्टोरेज है, ठीक है, ये फिजिकल आपका सर्वर है, स्टोरेज है, आप कुछ भी कह लें, इसके अंदर डिफरेंट हार्ड डिस्क लगी हुई हैं। मतलब मैं कहता हूँ फॉर एग्जांपल ये one two three four five six seven eight nine ten, ठीक है, अलेवन इसके अंदर हार्ड डिस्क लगी हुई है, ठीक है। अब अब ये eleven hard disk, each hard disk जो है वो दस जी बी की है, तो ये टोटल मिलके कितने जी बी की होगी, एक सौ दस जी बी की, ठीक है। ये आपका एक सौ दस जी बी का स्टोरेज है, ओके। अब आप क्या करते हैं, अब आप एक सौ दस जी बी की, अब हर हार्ड डिस्क का एक अलग वॉल्यूम बनेगा। नॉर्मली अगर हम बात करें, मैं एक वॉल्यूम इन दोनों हार्ड डिस्क पे तो नहीं बना सकता ना, अगर हम नॉर्मल वेज में बात करें रेड के बगैर, तो क्या होगा, मुझे कुछ डाटा मेरा यहाँ सेव होगा, कुछ यहाँ, कुछ यहाँ, कुछ यहाँ, अलग अलग हार्ड डिस्क में मेरा डाटा सेव होगा। और इन केस इन सारों में से मेरी अगर फॉर एग्जांपल ये हार्ड डिस्क फेल हो जाती है और इसके ऊपर मेरे एच आर का डाटा पड़ा हुआ था, तो जाहिर बात है मेरे पास अब उसका कोई बैकअप नहीं है, मेरी हार्ड डिस्क ही फेल हो गई। अब हाँ, अगर मैंने बैकअप लिए हुए हैं किसी तरीके से, मैं बैकअप दे सकता हूँ, लेकिन मैं उसे रियल टाइम पे उसका डाटा डाटा नहीं प्रोवाइड कर पाऊंगा। मैं उसे यही कहूँगा कि आपका जो स्टोरेज है वो अपना ख़राब हो गया है, डाटा आपके पास अवेलेबल नहीं है, अब आपको किसी न किसी बैकअप के ज़रिए किसी न किसी तरीके से आपको आपका वो चीज़ आपको मैं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो रेड की ये टेक्नोलॉजी होती है। रेड करता क्या है, रेड मल्टीपल जो हार्ड डिस्क हैं उनको मिला के, ठीक है, आपको एक शेयर्ड कह लें या आप इसको कंबाइन कह लें, कंबाइन किस्म का एक वॉल्यूम देता है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि अगर आपकी एक हार्ड डिस्क फेल भी होती है या एक हार्ड डिस्क में कोई मसला आता है तो आपका डाटा इंटरप्ट नहीं होता, आपका डाटा लॉस नहीं होता, आपका डाटा मौजूद रहता है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे और हम पढ़ते हैं कि रेड के लेवल्स कौन से हैं, क्योंकि सबसे पहले आपको ये समझना पड़ता है कि रेड लेवल क्या है, ठीक है।
तो रेड लेवल की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको वो दूंगा, लेकिन उससे पहले हम एक डेफिनेशन पढ़ लें। You you can implement RAID solution either on a system host, ठीक है, सॉफ्टवेयर रेड, जिस तरह मैं हम अभी सॉफ्टवेयर रेड करेंगे क्योंकि हमारे पास विंडोज सर्वर का एनवायरनमेंट है, और आप अगर आपके पास एक्सटर्नल स्टोरेज है, वो सैन है, नैस है, ठीक है, सैन लगाया हुआ है आपने, नैस लगाया हुआ है, या रेड कंट्रोलर लगाया हुआ है आपने, ठीक है, उसके अंदर आपके पास फिजिकल हार्ड डिस्क लगी हुई है, तो उसके ऊपर आपका जो काम करेगा वो हार्डवेयर रेड काम करेगा। हार्डवेयर रेड इसलिए अच्छा है, इसलिए बेहतरीन है कि सॉफ्टवेयर रेड का ये नुकसान है कि अगर आपका ओएस फेल होता है, ओएस आपका ख़राब होता है, ठीक है, तो आपका सॉफ्टवेयर रेड भी ख़राब हो जाएगा, आपका सॉफ्टवेयर रेड भी काम नहीं करेगा। लेकिन हार्डवेयर रेड का ये होता है कि इसको ये ओएस पे डिपेंड नहीं होता। ये आपका फॉर एग्जांपल विंडो है, ठीक है, और ये इसके अंदर आपका ओएस है और ये यहाँ कॉन्फ़िगर होता है इसके बिल्कुल नीचे, ठीक है। तो अब आपका ओएस इस रेड के ऊपर आ रहा है, ना कि इस ओएस के ऊपर रेड बन रहा है। इस केस में इस ओएस के ऊपर रेड बन रहा है और इस केस में ओएस से नीचे रेड है। तो अगर नीचे रेड है तो उसका मतलब उसके ऊपर चाहे ओएस हो, कुछ भी हो, ख़राब हो, कुछ भी हो, रेड की कॉन्फ़िगरेशन, रेड की हर चीज़ उसी तरह रहेगी जिस तरह वो है। और दूसरी बात, जब आप सॉफ्टवेयर रेड की बात करते हैं तो वो आपका जो सीपीयू यूटिलाइजेशन है, जाहिर बात है उसको भी इंक्रीज करता है, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर बेस है, विंडो सर्वर के अंदर कॉन्फ़िगर किया हुआ है, रैम को भी यूटिलाइज करता है। लेकिन जो आपका हार्डवेयर रेड है, ठीक है, वो आपकी इन चीज़ों को कंज्यूम नहीं करता, वो सीपीयू पे लोड नहीं डालता, आपके इन चीज़ों पे लोड नहीं डालता, क्योंकि वो हार्डवेयर पे कॉन्फ़िगर है, ठीक है। तो वो ओएस उसको ऐसा ही समझता है, ऑपरेटिंग सिस्टम उसको ऐसा ही समझता है कि जैसे वो एक सिंपल स्टोरेज है, एक ही हार्ड डिस्क लगी हुई है, ठीक है। लेकिन नीचे बैक एंड पे उसके चार हो सकती हैं, पाँच हो सकती हैं, दस, बीस, जितनी आप लगाना चाहें आप उसके अंदर लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं RAID 0 के बारे में। सबसे पहले जब आप रेड कॉन्फ़िगर करते हैं तो आपको रेड का लेवल डिफाइन करना पड़ता है। अगर आप उसे कहते हैं RAID 0, RAID 0 का मतलब है ये है स्ट्राइप डिस्क, ठीक है। स्ट्राइप डिस्क क्या होती है कि फॉर एग्जांपल आपके पास वहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः डिस्क है, ठीक है। आपने ये छः डिस्क दस दस जी बी की हैं, ठीक है। तो ये दस दस जी बी की छः डिस्क के अंदर आपके पास तकरीबन साठ जी बी आपके पास स्टोरेज मौजूद है। अगर आप इस सब का स्ट्राइप बना देंगे, इन सबको मिक्स कर देंगे, तो आपके पास एक ही वॉल्यूम आ जाएगा जो आपका सिक्सटी जी बी का होगा। गुड हो गया। जैसे यहाँ इसने बताया हुआ कि लॉजिकल ड्राइव एक ही आ गई डी, ठीक है, और वो है सिक्सटी जी बी की, ठीक है। अब इसका मसला क्या है, इस रेड में मसला क्या है? अच्छा, ये रेड बहुत बेहतरीन है अगर आपको स्पीड चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि आपका डाटा बहुत स्पीड में राइट एंड रीड हो, क्योंकि जाहिर बात है अगर एक पैकेट आएगा यहाँ से, ठीक है, एक पैकेट आया, उस पैकेट ने इन तमाम पे सेव होना है, ठीक है। कुछ आधा हिस्सा उसका यहाँ सेव होगा, कुछ आधा यहाँ सेव होगा, कुछ आधा हिस्सा उसका यहाँ सेव होगा, आधा इधर, आधा इधर, आधा इधर। तो जाहिर बात है जब एक वन जी बी का फॉर फॉर एग्जांपल अगर मैं सिक्स जी बी का पैकेट कहता हूँ, ठीक है, अगर सिक्स जी बी का मेरे पास कोई डाटा आया राइट होने के लिए तो एक जी बी यहाँ राइट हो गया, एक इधर, एक इधर, एक इधर, और एक एक डिवाइड होकर छः जी बी राइट हो गया। जब वो रीड करने आएगा तो ये एक एक जी बी उसको प्रोवाइड करेगा, तभी आपका डाटा वो रीड होगा। अब जाहिर बात है जब छः जी बी का डाटा छः हिस्सों में डिवाइड हो गया तो उसकी स्पीड आपके पास अच्छी हो जाएगी रीड एंड राइट की। लेकिन अगर इन छः हार्ड डिस्क में से कोई एक हार्ड डिस्क भी फेल हो जाती है, फॉर एग्जांपल ये हार्ड डिस्क आपकी फेल होगी किसी वजह से, तो आपका ये पूरा रेड काम नहीं करेगा। आपके पास आपका डाटा मौजूद, क्योंकि उस छः जी बी में से एक जी बी तो यहाँ पड़ा हुआ था, जब एक जी बी यहाँ पड़ा हुआ था तो वो उसको कैलकुलेट नहीं कर पाएगा और वो आपको आपका डाटा प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। RAID 0 का ये नुकसान है कि आपके पास अगर एक हार्ड डिस्क भी फेल होती है तो आपके पास आपका डाटा मौजूद नहीं रहता, क्योंकि वो तमाम हार्ड डिस्क पे इक्वली डिवाइड होके इक्वली सेव होता है। ओके, इसके बाद जो दूसरी हमारे पास मिसाल आती है वो है RAID 1। ठीक है, RAID 1 बहुत अच्छा सोल्यूशन है, खास तौर पे, खास तौर पे हम इस पे ओएस करते हैं। जब भी हमें कोई विंडो सर्वर हमारा कोई बहुत क्रिटिकल है तो हम जब ओएस करते हैं तो ओएस बनाने से पहले हम एक RAID 1 बना लेते हैं सौ जी बी का या दो सौ जी बी का। उसमें क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मेरी दो हार्ड डिस्क हैं, ठीक है, ये मेरी हार्ड डिस्क 1 है, ठीक है, और ये मेरी हार्ड डिस्क 2 है। ये भी दस जी बी की हार्ड डिस्क है और ये भी मेरी दस जी बी की हार्ड डिस्क है। मैंने इन दोनों को कॉन्फ़िगर किया और मैंने इन दोनों को बना दिया RAID 1। अब जब मैं RAID 1 बनाऊंगा, RAID 1 क्या होता है, मिरर होता है, ठीक है। RAID 1 जब मैं बनाऊंगा तो ये मुझे बीस जी बी की बजाय यहाँ दस जी बी देगा, ठीक है, दस जी बी डाटा अवेल करेगा। इसका मतलब क्या है कि कोई भी काम मैं यहाँ लिखता हूँ तो जाहिर बात है वो इस पे जा रहा है, मेन मेरी हार्ड डिस्क ही है, ठीक है, तो मैं यहाँ कुछ डाटा लिखता हूँ, मैंने यहाँ दस जी बी का डाटा सेव कर लिया, तो वो साथ ही अपनी दूसरी हार्ड डिस्क पे मिरर हो जाएगा, उसकी जो कॉपी है वो बन जाएगी, ठीक है। जब उसकी कॉपी बन जाएगी तो इन केस अगर मेरी ये हार्ड डिस्क फेल हो जाती है तो मेरी ये हार्ड डिस्क अप हो जाएगी। और अगर मैं अपनी इस हार्ड डिस्क को रिप्लेस कर देता हूँ एक न्यू हार्ड डिस्क से, नई हार्ड डिस्क यहाँ लगा देता हूँ, तो ये जो मिरर है ये दोबारा उसके ऊपर उसका डाटा कॉपी कर देगा, ठीक है। तो मिरर जो है वो RAID 1 कहलाता है। इसमें आपका जो आप चीज़ आप एक हार्ड डिस्क पे सेव करेंगे वो दूसरी पे सेव होगी और ये आपको हाफ स्टोरेज देता है। अगर आपके पास बीस जी बी टोटल स्टोरेज है, दस दस जी बी की दो हार्ड ड्राइव है, तो ये टोटल आपको दस जी बी देगा डाटा सेव करने के लिए। ओके, दूसरा हमारे पास क्या होता है, RAID 0+1। ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, ये आपकी उसके लिए ये आपको स्पीड देता है प्लस मिररिंग देता है। जैसा कि हम RAID 0 के बारे में पढ़ चुके हैं, वो क्या होता है, RAID 0 होता है, अपना स्ट्राइप्ड होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये उसने बात की है कि ये दोनों ये चारों या सॉरी ये दोनों जो हार्ड, ये दोनों हैं जो ये स्ट्राइप्ड है, ठीक है, स्ट्राइप्ड है तो मतलब कोई भी डाटा आता है तो वो यहाँ भी सेव होता है, इधर भी सेव होता है। तो अगर बीस जी बी की, दस जी बी की ये है और दस जी बी की ही ये है, ठीक है, तो दोनों का मुझे मिल जाएगा बीस जी बी। और इसी तरह मेरी दस जी बी की ये है, दस जी बी की ये है, तो दोनों का मुझे मिल जाएगा बीस जी बी। ठीक है, अब जब बीस जी बी मुझे मिलेगा और अब मैं इन दोनों का मिरर बनाऊंगा तो मुझे बीस जी बी ही मिलेगा, मुझे चालीस जी बी नहीं मिलने लगा। लेकिन इस केस में मुझे फ़ायदा क्या है कि अगर मेरा कोई भी पैकेट आता है, ठीक है, फॉर एग्जांपल दो जी बी का पैकेट आया, दो जी बी का पैकेट आया, वो यहाँ डिवाइड हो गया, एक जी बी इस हार्ड डिस्क पे सेव हो गया, एक जी बी इस हार्ड डिस्क पे फेल हो गया। इन केस, ठीक है, कोई स्पीड मुझे अच्छी मिल रही है, रीड राइटिंग मुझे अच्छी मिल रही है, इन केस मेरी ये पूरी हार्ड डिस्क फेल हो जाती है, ठीक है, मेरी, क्योंकि इसकी कॉपी तो इधर बन रही है ना, अगर मेरी ये हार्ड डिस्क फेल हो जाती है तो मेरा डाटा इस हार्ड डिस्क से रीड होना शुरू हो जाएगा। तो इसलिए RAID 0+1 भी बहुत अच्छी चीज़ है, ये आपको मिररिंग भी देती है और स्ट्राइप भी देती है, ठीक है। उसके बाद जो हमारे पास सबसे एंड में जो रेड आता है जो हम आप पढ़ेंगे वो है RAID 5। सबसे ज़्यादा मार्केट में यूज़ होने वाला जो रेड है वो RAID 5 ही है। RAID 5 की बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है। RAID 5 करता क्या है, <clears throat> ये एक स्ट्राइप्ड डिस्क अरे है, बिल्कुल स्ट्राइप्ड की तरह ही काम करता है। डाटा आपका अगर एक पैकेट इस पे आया तो वो पांच इन सब पे डिवाइड होगा, सब पे सेव होगा, ठीक है। लेकिन उसका एक फायदा क्या है कि पैरिटी रखता है वो। स्ट्राइप्ड में तो हमारे पास ये होता है कि हमारी अगर एक हार्ड डिस्क, फॉर एग्जांपल ये हार्ड डिस्क फेल होती है तो हमारा डाटा गया, लेकिन RAID 5 में ये नहीं होता। RAID 5 में क्या होता है कि अगर फॉर एग्जांपल मेरी दस जी बी की, दस जी बी की, दस, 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 कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्सटी जी बी मेरे पास टोटल हार्ड डिस्क है, ठीक है। सिक्सटी जी बी का अगर मैं RAID 5 बनाऊंगा तो मुझे स्पेस मिलेगी फिफ्टी जी बी की ऑलमोस्ट। जब मुझे फिफ्टी जी बी की स्पेस मिलेगी और अब मैं मेरे पास कुछ छः जी बी का पैकेट आता है तो वो क्या होगा, वो छः जी बी का पैकेट इन छः हार्ड ड्राइव्स पे डिवाइड होगा। छः की छः हार्ड ड्राइव पे सेव हो गया, कुछ पैकेट यहाँ सेव हो गया, कुछ इधर, कुछ इधर, कुछ इधर, कुछ इधर, कुछ इधर। इन केस मेरी इनमें से एक हार्ड ड्राइव फेल होती है, मेरी ये हार्ड ड्राइव होगी फेल, तो, तो क्या होगा, तब भी कुछ नहीं होगा, तब भी आपका डाटा मौजूद रहेगा, आपका रेड काम करता रहेगा। क्यों? क्योंकि उस, उस ये एक पैरिटी सेव करता है हर डिस्क की दूसरी डिस्क पे, जिसकी एग्जांपल मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में देता हूं ताकि आपको थोड़ी सी इजी अंडरस्टैंडिंग हो जाए इसकी। ये मैंने एक इमेज बनाई है, सॉरी ली है, तो ये इमेज बहुत अच्छी है। इसमें आप देखेंगे disk striped with parity RAID 5, ठीक है। RAID 5 करता क्या है कि फॉर एग्जांपल मेरे पास ये one two three four hard disk है, जिसको आप डिस्क जीरो से, जब स्टोरेज की बात करते हैं तो डिस्क जीरो से स्टार्ट होती है स्टोरेज की टेक्नोलॉजी में, 1 से स्टार्ट नहीं होती। तो 0 1 2 3, तो टोटल मेरे पास कितनी हो गई, 4 हार्ड ड्राइव, दस दस जी बी की है, कितनी हो गई, फोर्टी जी बी। इनका जब मैं रेड बनाऊंगा तो मुझे कितना मिलेगा, थर्टी जी बी।
अब कोई पैकेट आया, फॉर एग्जांपल फोर जीबी का पैकेट आया यहाँ से, ठीक है, ये फोर जीबी का पैकेट यहाँ लैंड किया। अब इस फोर जीबी के पैकेट ने वन जीबी यहाँ सेव कर दिया, वन जीबी यहाँ सेव कर दिया, वन जीबी यहाँ सेव कर दिया और वन जीबी यहाँ सेव कर दिया। अब उसके बाद क्या होता है, अब इसके बाद देखें कि ये मेरी एक हार्ड डिस्क है, इसने क्या लिखा, ब्लॉक डी पैरिटी, यहाँ बोलोगे block C parity, block B parity और ब्लॉक ए पैरिटी, ठीक है। अब इसमें A B, A one, B one, C one, A two, B two, D one, A three, C two, D two और B three, C two, D three, different blocks होते हैं स्टोरेज के, ठीक है। अगर मैं आपको इजी लैंग्वेज में समझाऊं तो आप ये कह सकते हैं कि इस डिस्क जीरो के ऊपर डिस्क वन की पैरिटी पड़ी हुई है कि अगर डिस्क वन फेल होती है तो उसकी कैलकुलेशन, जितना भी उसके ऊपर डाटा था वो तुम यहां से ले सकते हो मेरी पैरिटी से। ये थोड़ी कैलकुलेशन करता है, ये डाटा बिल्कुल रॉ में सेव नहीं करता है, कैलकुलेट डाटा करके सेव करता है, क्योंकि बैक एंड पे डाटा आपका जीरो वन इस तरह की फॉर्म में सेव हो रहा है, तो ये कैलकुलेट करे करता है, इसलिए कम स्पेस लेता है। हाँ, इससे मसला क्या होता है, जब आपकी एक डिस्क फेल होती है तो आपकी रेड की परफॉर्मेंस थोड़ी स्लो हो जाती है, क्योंकि जब भी वो डाटा रीड करने जाता है या राइट करने जाता है वो पहले उसको कैलकुलेट करता है फिर डाटा प्रोवाइड करता है, तो इसलिए थोड़ी सी स्पीड माइनर से इसकी स्लो हो जाती है RAID 5 की जब आपकी एक डिस्क फेल करती है, ठीक है। अब देखें डिस्क जीरो पे डिस्क वन की सॉरी पैरिटी है और डिस्क वन पे डिस्क टू की पैरिटी है, डिस्क टू पे डिस्क थ्री की पैरिटी है और डिस्क थ्री पे पहली डिस्क डिस्क जीरो की पैरिटी है। तो इन केस अगर मेरी ये डिस्क फेल होती है तो इसकी पैरिटी मुझे कहां से मिलेगी, डिस्क जीरो से, डाटा अवेलेबल रहेगा। और अगर मेरी डिस्क टू फेल होती है तो डिस्क टू फेल हो गई तो डिस्क वन से डाटा मिल जाएगा, डिस्क वन गई तो डिस्क जीरो से डाटा मिल जाएगा, डिस्क जीरो गई तो डिस्क वन से डाटा मिल जाएगा। RAID 5 में आप एक एक हार्ड डिस्क फेल होने को बर्दाश्त कर सकते हो। अगर आपकी एक हार्ड डिस्क फेल हुई डाटा प्रोवाइड करता रहे क्योंकि इसकी पैरिटी इस पे मौजूद है। लेकिन अगर आपकी ये भी फेल हो गई, दो हार्ड डिस्क फेल हो गई हैं, तो आपका डाटा मौजूद नहीं रहेगा, क्योंकि जब हमने कॉन्फ़िगर किया था तो हमने थर्टी जीबी इसको बोला था। थर्टी जीबी का मतलब क्या है कि तीन हार्ड डिस्क यूज कर रहा है, एक हार्ड डिस्क उसके लिए स्पेयर है। चाहे तो आप कॉन्फ़िगरेशन करके सारी पैरिटीज इस हार्ड डिस्क पे रख दें, ठीक है, चाहे तो आप कॉन्फ़िगरेशन करके हर डिस्क पे एक पैरिटी रख दें, यह आपकी मर्जी है, लेकिन वो आपको थर्टी जीबी अवेलेबल करेगा। तो इस केस में क्या होगा कि अगर आप, अगर आपकी एक हार्ड डिस्क भी फेल होती है तो आपके पास डाटा आपका मौजूद रहेगा, लेकिन अगर आपके पास दो हार्ड डिस्क फेल हो जाती हैं तो आपका रेड काम नहीं करेगा, डाटा आपके पास अवेलेबल नहीं रहेगा, ठीक है। तो अब चलते हैं अपनी लैब की तरफ, और लैब में कुछ मैं पहले जो कुछ स्टोरेज हैं वो ऐड कर लूं।
डिफरेंट हार्ड डिस्क ऐड कर लूँ। फिर हम देखते हैं कि उन हार्ड डिस्क में हमें ऑप्शन क्या मिलती है, RAID 5 कॉन्फ़िगर करते हैं, 0 1, और देखते हैं कि मिररिंग और स्ट्राइप्ड एक्चुअली फिजिकली कैसे वर्क करते हैं। तो मिल तो बढ़ते हैं अपनी लैब की तरफ और फिर लैब में देखते हैं आज हम इसको कैसे करेंगे। ओके गाइस, हम अपनी लैब में आ चुके हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम अपनी D I S K M G M T dot M S C disk management में, और मैंने कुछ मल्टीपल डिस्क इसके अंदर ऐड कर दी हैं, ठीक है, अपने वी एम वेयर के ज़रिए। तो अभी हम सबसे पहले इनको ऑनलाइन करते हैं, ठीक है, इन सबको ऑनलाइन कर देते हैं और इसको इनिशलाइज करते हैं इनको एम बी आर। ओके, सो अभी इन सबको आपको सबसे पहले इनिशलाइज करना पड़ेगा। Online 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 और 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 ओके, इनिशियल होने वाली हैं, इन सबको एक साथ कर दूंगा मैं। ओके, इनिशलाइज डिस्क करूंगा, सबको मैं इनिशलाइज कर देता हूं। अच्छा ओके, ये डिफरेंट हार्ड डिस्क आपके पास ऐसी आ चुकी हैं। अब आप अज्यूम करें कि ये हार्ड डिस्क आप अगर सर्वर लेवल पे रेड बनाना चाहते हैं, मिरर, स्ट्राइप्ड या रेड स्पैंड जो है उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी आप इन तीनों पे फोकस करें। इनको अगर बनाना चाहते हैं आप अपने विंडोज सर्वर के एनवायरनमेंट में तो आप कैसे बनाएंगे। अच्छा, इनका स्ट्रक्चर एक ही होता है, जो मैंने रेड के बारे में बातें बताई, RAID 0 किस तरह काम करता है, 1, RAID 5, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, चाहे वो सॉफ्टवेयर लेवल रेड है या वो हार्डवेयर लेवल रेड है। फर्क सिर्फ इतना है कि ये सॉफ्टवेयर लेवल है, ये सीपीयू यूटिलाइजेशन करता है और ओएस पे डिपेंड करता है। जो हार्डवेयर रेड है वो आपके ओएस पे नहीं बायोस पे डिपेंड करता है, वो बायोस में जाके बनता है, या फिजिकल रेड कंट्रोलर अगर आपने बनाया हो तो, ठीक है। अभी फॉर एग्जांपल मैं किसी भी डिस्क पे यहाँ अभी मेरे पास डिफरेंट जितनी भी मैंने अभी इसके अंदर लगाई है वो उसकी एक ही स्पेस है, वो टेन टेन जी बी की है, इसलिए ताकि हमारे पास हमें अंडरस्टैंड करने में आसानी हो। अभी देखें मेरे पास सिर्फ सी ड्राइव है, सी ड्राइव के अलावा मेरे पास कोई ड्राइव नहीं है, और मैं इसको भी इजेक्ट कर देता हूँ। ओके, तो अभी मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा। सबसे पहले बनाएंगे हम striped volume. New striped volume पे क्लिक करेंगे आप, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ देखें उसने आपको आपका बता दिया कि आपके पास एक डिस्क है। मैं इसमें दूसरी डिस्क 2 भी ऐड करता हूँ, ठीक है। दोनों डिस्क, डिस्क 2 मैंने ऐड कर दी, दोनों डिस्क 2 मैंने ऐड कर दी जो दस दस जी बी की है, ठीक है। तो दस दस जी बी की है, तो ये अगर, अगर मैं स्ट्राइप्ड बना रहा हूँ तो ये मुझे बीस जी बी की बजाय दस जी बी देगा। मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ, इसको वॉल्यूम ई असाइन करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ और इसको लिख देता हूँ Okay, S T R I P D, striped 01, perform a quick, और इसको मैं यहाँ से फिनिश कर देता हूँ। ओके, अब मैं इसको फिनिश करता हूँ तो थोड़ा टाइम लेगा और ये मेरे पास एक मेरे पास वॉल्यूम बना देगा, क्योंकि ये दोनों डिस्क यूज़ कर रहा है, इसको इसने डायनेमिक में कन्वर्ट किया है, ठीक है। डायनेमिक जो होती है वो आपके रेड में काम आती है, क्योंकि जब मिररिंग होती है कुछ भी होता है वो डायनेमिक में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। जो आपकी ये डिस्क होती है ये आपकी डायनेमिक नहीं बेसिक डिस्क लाती है, जो आपकी सी जिसमें आपका बूट होता है, बूट लेवल होता है, वो सी डिस्क लाती है, ठीक है। तो अभी ये फॉर्मेटिंग कर रहा है इसको। तो, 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 तो। ओके, तो इसने ये फॉर्मेट कर दी है दस दस जीबी की दो ड्राइव्स, ठीक है। और अब अगर मैं अपने माई कंप्यूटर में जाता हूँ तो देखिए मेरे पास बीस जीबी की आ रही है। क्यों? क्योंकि ये स्ट्राइप्ड है, उसने दोनों को कंबाइन करके मेरे पास एक डिस्क बना दी है। अब फॉर एग्जांपल मैं इसमें एक डाटा या न्यू फोल्डर बनाता हूँ और फॉर एग्जांपल ये देखिए मैंने इसमें कुछ डाटा रख दिया है न्यू फोल्डर के नाम से, या चाहे आप डाटा रख सकते हैं इसके अंदर, और इनमें से एक डिस्क मैंने ऑफलाइन कर दी है। अब एक डिस्क मेरी ऑफलाइन हो गई है तो देखें मेरा डाटा मौजूद नहीं है। क्यों? क्योंकि ये दोनों एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं। जब तक उसके पास दोनों डिस्क, देखिए फेल्ड का स्टेटस आ गया ना, जब तक दोनों डिस्क मौजूद नहीं होंगी तब तक वो आपका स्ट्राइप्ड वर्क नहीं करेगा। अभी मैं इसको ऑनलाइन करता हूं तो फिर देखते हैं ये मुझे मेरा डाटा वापस देता है, ठीक है। मुझे मेरा डाटा वापस दे दिया इसने, क्योंकि दोनों डिस्क आ गई हैं, वो रीड कर पा रहा है। इस न्यू फोल्डर का कुछ कंटेंट उसने डिस्क 1 पे रखा था और कुछ कंटेंट उसने डिस्क 2 पे रखा था, ठीक है। तो ये तो एग्जाम्पल होगी आपकी स्ट्राइप्ड की। अब हम बात करते हैं मिरर की। तो मैं अगर न्यू मिरर वॉल्यूम करूंगा, नेक्स्ट करूंगा, अब डिस्क 3 एंड 4, 3 एंड 4 का मैं बना रहा हूं मिरर, ठीक है। अब दोनों दस दस जीबी की हैं तो ये मुझे दस जीबी ही देगा, ये मुझे कोई बीस जीबी नहीं देना क्योंकि ये अपना मिरर है। Mirror 01, okay, perform a quick task, next करें, इसको फिनिश कर दें, और जाहिर बात है ये इसको डायनेमिक में कन्वर्ट करेगा, ठीक है, क्योंकि आप इस पर फिर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं इंस्टॉल कर सकेंगे क्योंकि डायनेमिक में कन्वर्ट हो जाएगा। सिस्टम जो बेसिक लेवल की होती है आप उस पर अपना ऑपरेटिंग सिस्टम करते हैं, ओके। अगर आप हार्डवेयर लेवल रेड पे चले जाएंगे और अगर आप अपने फिजिकल रेड जो हार्डवेयर लेवल रेड होता है उसके ऊपर अगर आप अपना मिरर करेंगे तो वो उसका बूट भी लोडर होने देगा, लेकिन यहाँ से वो क्या करेगा, वो इसके ऊपर से क्योंकि डायनेमिक में हो गया है तो सबसे पहले वो कोशिश करेगा कि बेसिक डिस्क पे जाओ और बेसिक डिस्क से ही वो बूट लेगा, ओएस उधर से ही उठाएगा। तो अभी मैं इसको ओके करता हूँ और वेट करते हैं कि तब तक ये कन्वर्ट हो जाएं और फॉर्मेट होके हमारे पास वापस आ जाएं। ओके, तो ये वापस आ चुका है और मेरे ख्याल में ये हैंग कर गया है और ये बड़ा खूबसूरत सा रंग इसने दे दिया इसको।
अगर मैं माई कंप्यूटर में जाता हूँ तो मुझे ये अभी नहीं दिखा रहा। ओके, तो ये वापस आ चुका है फॉर्मेट होके और बड़ा खूबसूरत सा रंग इसने दे दिया है, क्योंकि स्ट्राइप्ड का आपका देखें लाइट ब्लू है, इसका क्या है कलर, ये महरून है, मैं थोड़ा अपना कलर ब्लाइंड हूँ तो ये मैरून है इसका। अब देखें ये मेरी स्ट्राइप्ड थी दो, दो डिस्क थी दस दस जीबी की, तो बीस है। ये मेरी मिरर है दो डिस्क थी तो ये कितनी है, दस जीबी ही है। अगर मैं इसके अंदर जाके वही काम करता हूँ, एक फोल्डर बनाता हूँ और यहाँ से जाके मैं अपनी इन थ्री और डिस्क है ना मेरी मिरर, तो थ्री या डिस्क में से एक को ऑफलाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो क्या होगा, मेरे पास डाटा मेरा मौजूद है। क्यों? क्योंकि रिडंडेंसी ख़त्म हो गई है, क्योंकि अब ये डिस्क काम कर रही है। सिंपल, ये डिस्क आपकी फेल हो चुकी है, जिसकी वजह से आप उसने आपको एरर दे दिया, लेकिन यहाँ आपके पास वो डाटा आपका मौजूद रहेगा और वो एज इट इज़ काम करता रहेगा, जो कि इस केस में पॉसिबल नहीं था। तो अभी मैं इसको ऑनलाइन कर देता हूँ। और कितनी डिस्क है हमारे पास, तीन है मेरे ख्याल में, मुझे दो डिस्क, दो डिस्क और ऐड कर लेनी चाहिए इसके अंदर। अगर मैं सेटिंग में जाऊँ इसकी और ऐड करूँ हार्ड डिस्क, और ये मैंने दो डिस्क इसके अंदर और ऐड कर दी हैं। अब इन दोनों को भी हम ऑनलाइन कर देते हैं और अब हम RAID 5 बनाते हैं, ठीक है। दोनों को मैंने इनिशियलाइज कर दिया है और सॉरी ऑनलाइन कर दिया है, इनिशियलाइज कर दिया। अब मैं किसी पे भी क्लिक करके कहूँगा जी न्यू RAID 5। अच्छा, RAID 5 में क्या करेंगे, हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद मैं इसे हार्ड डिस्क बताऊंगा अपनी कौन कौन सी हैं, और यहाँ मैंने एक दो तीन चार पाँच हार्ड डिस्क बता दी। पाँच हार्ड डिस्क का मतलब क्या है, दस दस जीबी के अंदर कितना हो गया, पचास जीबी हो गया। अब पचास जीबी से जब मुझे ये बना के देगा तो चालीस जीबी बना के देगा, जैसा कि ये आपको बता रहा है टोटल वॉल्यूम साइज अमाउंट चालीस जीबी, ठीक है। और एक डिस्क की क्या है वो ये बता रहा है कि वो दस जीबी है। नेक्स्ट करूंगा, इसको मैं जी का नाम देता हूं और मैं यहाँ लिख देता हूं RAID 5 और परफॉर्म अ क्विक फॉर्मेट। नेक्स्ट करूंगा, फिनिश करूंगा। अब हम वेट करते हैं, डायनेमिक में कन्वर्ट होगा, जब तक ये कन्वर्ट होके फॉर्मेट होके वापस आ जाती है। ओके गाइस, हमारे पास ये RAID 5 हमारी जो है वो फॉर्मेट हो चुकी है। तो अब देख सकते हैं इसका जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो चुका है। अगर मैं अपने माई कंप्यूटर में जाऊं तो यहाँ आपको देख सकते हैं फोर्टी जी बी का आपके पास ये ड्राइव आ रही है। अब मैंने इसके अंदर कोई फॉर एग्जांपल कोई फोल्डर रख देते हैं किसके अंदर, एक दो इसके अंदर, और वापस चलते हैं अपने रेड के अंदर, और यहाँ से हम कोई भी रैंडम डिस्क सेलेक्ट करते हैं, डिस्क 5 फॉर एग्जांपल सेलेक्ट करते हैं और इसको हम ऑफलाइन कर देते हैं। फेल्ड रिडंडेंसी आ गया आपके पास, लेकिन आपके पास जो डाटा है वो आपका मौजूद है, ठीक है। अब क्या करता हूँ मैं, अब मैं इसको ऑनलाइन कर देता हूँ डिस्क 5 को, और हम किसी और डिस्क को फेल करके देखते हैं कि अगर डिस्क 5 नहीं होती, डिस्क 7 फेल हो जाती है, तो उस केस में क्या होगा। तो उस केस में भी आपके पास आपका डाटा मौजूद रहेगा। रीएक्टिव डिस्क कर देता हूँ इसको मैं, तो ये आपके पास यहाँ से रीएक्टिव हो जाएगी और थोड़ा टाइम लेगा ये, और ये इसको लोड कर देगा। तो जब तक ये रीएक्टिव होती है, बल्कि वेट करते हैं कि ये रीसिंकिंग करेगा उसकी, फिर उसके बाद उसको चेक करेगा, लेकिन आपके रेट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो आपका चल रहा है। क्योंकि मैंने एक डिस्क फेल हुई थी, उस फेल डिस्क की जगह दोबारा डिस्क लगाई है, फॉर एग्जांपल एक और, या वही डिस्क लगाई है, तो अब उस डिस्क को वो इनिशियलाइज कर रहा है, चेक कर रहा है, उसके साथ डाटा सिंक कर रहा है कि अपना डाटा और पैरिटी उसके साथ मिला रहा है, ठीक है। तो <clears throat> अभी थोड़ा टाइम लेगा, ये डिपेंड करता है कितना कितना डाटा है आपके पास, ठीक है। तो जितना भी डाटा है उतना ही टाइम लेता है रेड कॉन्फ़िगर होने में, दोबारा सिंक करने में। तो सिंक होकर वापस आता है, तो फिर हमको दूसरी हार्ड डिस्क फेल करते हैं और फिर देखते हैं हमारे साथ क्या होता है। ओके, तो ये वापस आ चुकी है हमारे पास हमारी डिस्क। तो अब देख सकते हैं आपके पास सब आपकी हेल्दी हो चुकी है। अब मैं डिस्क 7 को यहाँ से फेल कर देता हूँ, तो भी मेरे पास ये डाटा मेरा मौजूद है। इन केस मेरी एक दूसरी ड्राइव भी कोई फेल हो जाती है, दो डिस्क मेरी फेल हो गई, तो क्या होगा, मेरी वो डिस्क जो RAID 5 है वो मेरा ख़त्म हो जाएगा, वो मेरा काम नहीं करेगा। ओके, तो तो गाइज ये तो था आपका basic introduction to storage technology. Storage technology के बारे में तो हमने कुछ पढ़ा नहीं। बेसिक इंट्रोडक्शन था आपका रेड से कि ओएस लेवल में आप रेड किस तरह बनाते हो। कि अभी हम फाइल सर्वर करने जाएंगे तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं जो अभी जो हमने RAID 5 बनाया उसी को उसी को रिटेन करूंगा और रेड जो मिरर और स्ट्राइप्ड है उसको डिलीट कर दूंगा, और RAID 5 का ही एक वॉल्यूम बना के हम अपना फाइल सर्वर उस पर बनाएंगे और उस पर डाटा स्टोर करेंगे, ताकि इन केस हमारी एक हार्ड डिस्क फेल भी होती है तो हमारे पास वो डाटा मौजूद रहे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में फाइल सर्वर के। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।